नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ कुंडली में कुछ विभिन्न योगों के बारे में कि अगर वो हम लोग देख लेते हैं तो प्रेडिक्शन बिल्कुल सही होती है। तो पीछे वाणी के बारे में मैंने आपको बताया कि कैसे देखते हैं, धन के बारे में मैंने आपको बताया। आज हम देखते हैं वाहन के बारे में, माता के बारे में कैसे हम सोचते हैं। इससे पीछे की वीडियो में मैंने आपको भाई बहनों के बारे में बताया था। तो आज वाहन के बारे में सोचते हैं कि किसके पास लग्जरी वाहन होगा, वाहन एक से अधिक होगा या वाहन नहीं होगा। ऐसे योग कुंडली में देख के बनते हैं और ये योग बनते हैं, मतलब हम लोग हम लोग बाकी चीजों में देख लेते हैं। जैसे किसी का प्रश्न आया, उस प्रश्न के अनुसार उसका आंसर हम लोग चेक करते हैं कि दशा कैसी है, अंतरदशा कैसी है, और ये योग देखना भूल जाते हैं। तो साथ साथ में अगर हम ये योग भी देख लें तो हम उसको जातक को बता सकते हैं कि साहब आपके जीवन में ये योग बन रहा है और इसका भी आपको फायदा हो सकता है। यदि चौथे और नवे घर के स्वामी लगन में हो, चौथे घर का स्वामी और नवे घर का स्वामी, भाग्य भाव का स्वामी और चौथे घर का स्वामी, तो वह भाग्य वृद्धि करता है और सवारी का योग उत्पन्न करता है। मतलब सवारी का योग उत्पन्न करता है मीन्स कि आपके पास वाहन होगा, लग्जरी, ये जरूर बात होती है, उसका योग बनता है। यदि चौथे घर का स्वामी, चौथे घर का स्वामी तो होता ही मकान, वाहन, प्रॉपर्टी वगैरह के लिए है, उसका स्वामी लग्न में पहुंच जाए या भाग्येश लगन में पहुंच जाए तो भाग्य की वृद्धि होती है और ऐसा आदमी के पास सवारी, विभिन्न सवारियां होती हैं, एक से अधिक सवारी होती है। यदि बृहस्पति चौथे घर में हो या चौथे को देखता हो तो जातक को बहुत सुख प्राप्त होता है, क्योंकि चौथे घर से हम लोग सुख भी देखते हैं, माता का सुख हो या मानसिक सुख हो, मानसिक शांति हो, ये भी चौथे घर से ही हम लोग देखते हैं। तो बृहस्पति अगर चौथे घर में है, बृहस्पति यदि चौथे घर में है तो वह या चौथे को वह देखता है, दोनों में से एक चीज होनी चाहिए। बृहस्पति की शुभ ग्रह है, उसकी दृष्टि बहुत अच्छी होती है, तो जातक को बहुत सुख प्राप्त होता है। यदि चौथे घर का स्वामी और बृहस्पति केंद्रीय कोण में एक साथ हो, जातक को सुख प्राप्त होता है। ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं चौथे घर का स्वामी, जो भी चौथे घर में राशि है उसका स्वामी और बृहस्पति दोनों मिलके केंद्र या त्रिकोण में हो। केंद्र मीन्स पहले, चौथे, सातवें, दसवें भाव में, त्रिकोण मीन्स पांचवें या नवे भाव में। तो पहले, चौथे, सातवें, दसवें, पांचवें या नवे भाव में ये दोनों हों। कौन कौन? चौथे घर का स्वामी और बृहस्पति, तो जातक को विशेष सुख प्राप्त होता है। जातक बहुत सुखी होता है, प्रॉपर्टी से बहुत सुखी होता है, वाहन से सुखी होता है, माता का सुख उसके पास बहुत होता है, मानसिक शांति उसके पास बहुत होती है, ये सब चीजें होती है।
चौथे घर के स्वामी के साथ शुक्र चौथे घर में बैठा हो, अगर चौथा घर का स्वामी है, जो भी चौथे घर का स्वामी बनता है, जो राशि वहां पर है उसका स्वामी जो है, उसके साथ अगर शुक्र वहां चौथे घर के अंदर ही बैठा है तो स्वल्प वाहन योग होता है। स्वल्प वाहन योग मीन्स कि आपके पास एक या दो वाहन ही होते हैं, अल्प वाहन योग होता है। वाहन तो होता है, वाहन योग तो उसके अंदर है, लेकिन बहुत ज्यादा वाहन आपके पास नहीं होंगे, ऐसा बताया गया है शास्त्रों में। यदि चौथे घर के स्वामी के साथ शुक्र नवम, दशम या एकादश स्थान में बैठा हो, चौथे घर के स्वामी के साथ, देखिए शुक्र जो है वो वाहन का कारक होता है, लग्जरी का कारक होता है शुक्र। तो इसके किसी भी भाव के स्वामी के साथ बैठना मीन्स कि उस भाव से संबंधित लग्जरी को बढ़ाना, उस भाव से संबंधित कामनाओं को इंक्रीज करना, क्योंकि कामनाओं का कारक भी है शुक्र। तो चौथे घर के स्वामी के साथ शुक्र, ये तो मैंने बता दिया, चौथे घर के स्वामी के साथ शुक्र नवम या दशम या एकादश स्थान में बैठा हो, भाग्य भाव में बैठा हो, कर्म भाव में बैठा हो या लाभ भाव में बैठा हो, तो बहुत वाहन योग करता है। ऐसे इंसान के पास बहुत सारे वाहन होते हैं, कह सकते हैं कि लग्जरी वाहन होते हैं बड़े बड़े। यदि कर्क लगन हो, कर्क लगन की कुंडली हो, बुध और शुक्र चौथे घर में हो, तो बुध की दशा या शुक्र की अंतर्दशा में वाहन प्राप्त होता है, ऐसा निश्चित रूप से कहा गया है शास्त्रों में। यदि शुक्र सप्तम में हो तो जातक कामुक होता है, उसकी भोग लालसा प्रबल होती है। शुक्र जो है काम का कारक भी होता है, वासना कारक भी होता है। चौथे घर में शनि हो तो क्या होगा? जातक कठोर हृदय का होता है, किंतु वो अपने नए भवन में नहीं रह पाता, प्रदेश में रहता है। चौथे घर में शनि हो, देखिए शनि क्या है, शनि कालपुरुष की कुंडली में वृद्धि भाव का स्वामी है, दशम भाव का स्वामी है। तो जिस घर में बैठता है उसका नुकसान तो नहीं करता, लेकिन सेपरेशन तो देता ही देता है। तो चौथे घर में शनि हो तो मकान तो रहेगा, नया मकान तो होगा, लेकिन उसमें आदमी रह नहीं पाता ठीक से, मतलब परदेश में रहता है। परदेश मीन्स कि अपने घर से दूसरे घर में किसी में रहता है। चौथे घर का स्वामी नवे घर में हो और नवे घर का स्वामी चौथे घर में हो, यानी क्षेत्र परिवर्तन हो चौथे और नवे का, चौथे का स्वामी नवे घर में और नवे का स्वामी चौथे घर में, तो ये भाग्य योग कहलाता है और वाहन योग उत्पन्न करता है। ऐसे इंसान के पास बहुत ही लग्जरी वाहन होते हैं, बहुत लग्जरी वाहन होते हैं। तो चौथे और नवे घर का क्षेत्र परिवर्तन हो जाए, अगर चौथे घर का स्वामी नाइन्थ हाउस में और नाइन्थ हाउस का स्वामी फोर्थ हाउस में पहुंच जाए, तो ऐसे पे बहुत लग्जरी वाहन होते हैं। चौथे घर का स्वामी ग्यारहवें में हो और ग्यारहवें का स्वामी चौथे घर में हो, ग्यारहवें घर से लाभ है, ग्यारहवां घर लाभ है, चौथा घर सुख है, वाहन है और लाभ, तो वाहन मिला, लाभ मिला, लाभेश जहां बैठेगा, लाभेश जिसके साथ बैठेगा उसकी वृद्धि करेगा।
तो लाभेश अगर चौथे भाव में आ जाए और चौथे भाव का स्वामी लाभेश में चला जाए, लाभ भाव में चला जाए, तो सिंपल सी बात है कि वृद्धि होगी वाहन की, और वाहन बहुत सारे वाहन मिलेंगे, एक नहीं अनेक वाहन उसके पास होंगे और एक से एक लग्जरी वाहन उसके पास होंगे। चौथे घर का मालिक पांचवें घर में हो और पांचवें घर का मालिक चौथे में हो, फोर्थ हाउस लॉर्ड जो है, फोर्थ लॉर्ड, वो चला गया फिफ्थ हाउस में और फिफ्थ लॉर्ड फोर्थ हाउस में आ गया, तो क्या होता है? यानी फोर्थ लॉर्ड तो त्रिकोण में गया ना, पांचवा हाउस तो त्रिकोण का हाउस होता है, विवेक बुद्धि का हाउस होता है, संतान का हाउस होता है, प्रेम का हाउस होता है। तो चौथे घर का मालिक त्रिकोण में चला गया और पांचवें घर का मालिक चौथे घर में आ गया, उसी घर का मालिक, तो भी भाग्य योग होता है और वाहन योग बनते हैं, एक से अधिक वाहन योग। वाहन योग का मतलब यह है कि लग्जरी वाहन होंगे, एक भी वाहन हो या दो वाहन हो तो भी लग्जरी वाहन उसके पास होंगे, जो बहुत कीमती गाड़ियां हैं। यदि चौथे घर का स्वामी लगन में हो और लग्नेश चौथे घर में हो, चौथे घर का स्वामी लगन में हो और लग्नेश चौथे घर में हो, चौथे घर का और लगन का परिवर्तन हो जाए, मान लिया क्षेत्र परिवर्तन हो जाए, तो चौथा घर सुख का है, शांति का है, मानसिक शांति का है, वाहन का है। और लग्नेश तो आप जानते हैं कि स्वयं का घर है, आदमी का स्वास्थ्य है, देह है, सब कुछ है उसके अंदर। तो यदि चौथे घर का स्वामी और लग्नेश में क्षेत्र परिवर्तन हो जाए तो भी शुभ फल समझना चाहिए। ऐसा इंसान बहुत सुखी होता है और उसके पास बहुत वाहन का योग भी होता है। तो ये थे वाहन के बारे में जो मैंने आपको बताए। इसके अलावा वाहन का और मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं। यदि चौथे घर का मालिक चौथे घर में हो और पांचवें घर का मालिक पांचवें में हो तो भी भाग्य वाहन योग बनता है। चौथे घर का मालिक चौथे घर में बैठा है और पांचवें घर का मालिक पांचवें घर में बैठा है तो भी वाहन योग बनता है। यदि पांचवें घर का मालिक लाभ भाव में और लाभ भाव का मालिक पांचवें भाव में हो, यानी पांचवें और ग्यारहवें भाव में क्षेत्र परिवर्तन हो, तो भी बहुत धन मिलता है और ऐसे में भी वाहन योग बन सकता है। यदि पहले घर का स्वामी पहले घर में हो, नवम घर का स्वामी नवम में हो, यानी लग्नेश अपने लगन में हो और नवमेश नवम भाव में हो, तो ऊपर लिखा हुआ शुभ योग होता है। मीन्स के आदमी को सुख धन की वृद्धि प्राप्त होती है, सुख प्राप्त होता है, वाहन की प्राप्ति होती है। यदि पांचवें घर का मालिक नवे भाव में हो और नवे भाव का मालिक पांचवें भाव में हो, या नवे भाव का मालिक दशम भाव में हो, पांचवें घर का मालिक नवम भाव में हो, पांचवा लॉर्ड जो है वो नौथे नाइन्थ हाउस में चला जाए और नाइन्थ का जो लॉर्ड है वो टेंथ हाउस में चला जाए, तो ये भी योग होता है। ऐसे केस में भी वाहन की प्राप्ति होती है और सुख की प्राप्ति होती है। तो ये थे वाहन के योग जो मैंने आपको बताए। आने वाली वीडियो में मैं आपको पुत्र विचार बताऊंगा। मतलब ये योग वो हैं जो आपको नजर डाल लेने चाहिए एक बार कि क्या ऐसे योग बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं कुंडली में, और जो आपको बिल्कुल एग्जैक्ट चीज बताते हैं और सही चीज बताते हैं, क्योंकि शास्त्रों से लिए हुए योग हैं, कोई भी योग ऐसा नहीं है जो अपने आप से लिया गया है।
तो मैं आशा करता हूँ आपको समझ आया होगा। समझ आया तो काइंडली लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। इसके अलावा हम एडवांस astrology का, रेमेडीज का, प्रोफेशन का बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हो वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं दिए गए नंबर पर संपर्क करके। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।